है वालव दोस्तों स्वागता आपके अपने यूट्यूब चैनल एकग्जाम मोर में आज हम बات करते हैं ब्लैक फंगर महामारी के जो आने वाले इंपरेंट कोसिन एंदेखते हैं क्या कि इंपरेंट कोसिन बन सकते आने वाले परिक्षा के लिए प्रिOM ब्लैक फंगस महामारी है यह कहां से फैली है पिरतम राज्य कौन सा है ब्लैक फंगस का अन्य नाम क्या है तो देखते हैं फिर अन्य महत्पूर पिर्शन जो आगमी सभी प्रियोता पर इक्षाओं के लिए काफी इंपोटेंट होने वाले हैं जो चैनल पर पहली बार आया है हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बरारों में बैल आइकन को क्लिक कर लें जिससे आपको टाइम टाम नुट्फिकसर मिलता रहे हम इस चैनल पर ऐसे ट्रिकी वीडियो हैं सोट वीडियो और सरकार नोकरी से जुड़ी अपडेट कराते रहते हैं देखते हैं फिर करते ह उचकांक में 2021 में भारत की क्या रेंक री तो यह दिए आपकी 86 वी रेंक नेक्स देखते हैं कि हाली में किस राजे ने मास्क विजान लौंच किया तो किस ने करा यह आपके उडिशा सरकार ने उडिशा में स्टेम किसकी इस सरकार है तो वहांके जो सीमें वह नवीन करेंगे एक को वैक्सिन को विक्सित किया तो भारत वैक्सिन को और सीरम इस्टिट्यूट ने करा है को वी सिल्ड को तो इनके उपर देखो काफी डिटेल से बात करेंगे देखते हैं फिर इनके बारे में थोड़ा आधर वैक्सिन और कोवीसिल्ड जो कोवीसिल्ड है बुजे की किसा ने बनाई तो भारत वैयुटएक Вс씨 या कहां की थे या आपकी और फार्मसी ने बनाई है ये और ये देश में बनने वाली पहली कोवैक्सीन है ध्यान देना कोशन बन सकता आने वाले अग्जाम में की देश में बनने वाली पहली वैक्सीन कौन सी है तो ये आपकी कोवैक्सीन और कोशन ये भी बन सकता कि हैदरावाज किसे नदी किनारे है तो ये मूसी नदी के किनारे याद रखना किसे नदी किना रहें किसने बनाई यह भारत वेट है कहां कि कंपनी है है अधरबाद की और देश में बनने वाली पहली वैक्सीन है और यह कोवी सिल्ट की बात करें तो यह किसने बनाई है सीरम इस्टिट्यूट ने इसके सीओ की बात करें अपने नाम सुनाओगा अधार पूने वाला तो की डोज की बात करें कव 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 की हैं तो यह को वैक्सीन की बात करें तो पहली डोज तो लगए आपकी है जो पहली डोज आपने लगवा ली तो इसका 28 दिन के बाद आप दूसरी डोज लगवा सकते हो 28 दिन के बाद और 42 के बिच में ऐसा नहीं है कि दूसरी डोज भी लग यह तो लगवानी पड़ेगी आपकी दूसरी डोज 28 दिन के बाद आप लगवा सकते हो और कोभी सिल्ड की है आपको 42 दिन के बाद आपको दूसरी डोज लेनी पड़ेगी दोनों सेफ हैं लेकिन ज्यादा कारगर को वैक्सीन है लगबग 90 कारगर है यह लगबग 20 कारगर हैं से दोनों सेफ हैं कि लेकिन या देना यह जो को वैक्सीन特 मतलब टेट व्याद रखना अगे देखते हाली में किस देश ने अपने यहां सब से बड़ा कोवीड वैक्सिन के इन्द साप ही तुरे नियूज्ज लैंड ने और हाली में कितने राजयों ने ब्लेक फांगस को नौटी फीवेल नोटी फीवेर डिजीज घोसित किया तो कितने राज्यों ने दस राज्यों ने और भारतिय आईरवेद की अनुसंदान परिस्द ने हाली में कोरोना वैक्सी से संबन दित किस थेरोपी को हटा दिया तो प्लाजमा थेरोपी को इतके लिए हटा दिया आज देखते हैं नेक्स्ट है कि म्यूकुरो माय्क्स old एक रोग है जिसे किसे फैलता ये跟大家 और भारत fortunate अनुसंदान परिस्द के डिएक्टर जनर्र को नहीं प्री Beyond नेक्ष्ट लेखते हैं कोई राज्ये ब्लैक फंगस मामारी को किकर तो किस एक्ट के द्वारा महामारी घुषित कर सकता है तो याद रखना एक्ट है महामारी रौक 1897 याद रखना एक्ट एक्ट आपका अपकाट अगैंधर दीक्ते ही जो अब बात करना एक्ट करना भाटिन बचाव के लिए किस दव्वाग今天 किया जा रहा है तो यादर रखना भी आपको महराष्ट गुज्राथ और आपके महराष्ट गुज्राथ दिल्ली में तोजय को प्रिवावित करता है विद्धे लेखन धियान देना यह यह उनमें लक्षर पार गए हैं जो कोविड जो मतलब कोरण वैक्स जो कोराने से पीड़ित थे जो थीक होके आए हैं उनमें ही यह लक्षर पाए गए हैं कि इसके ब्लैक वंकस के दिल्ली में मरीज पाए गए इसके महाराष्ट और गुजरात में तीन राज्यों में पाए गए वाइट फंग्स की बात करें एक्या नाम है केंडिड के नाम है कैंडिडा आगे दीखते हूं कि बात करें कि ब्लैक्ट का सबसे ज्यादे मिलें आपके महरष्ट में मैंने हता है कहां वैसे मरीज दिल्ली में देखने को मिले हैं और आपके गुजरात में सबसे ज्यादे पर महराष्ट में मिले हैं और ब्लैक फंकस सरीर के कौन से यंग सरवदिक प्रवावित होते हैं मैंने आपको बताए ता आख है तुएचा है दिमाग है फैंपड़ा यहां को प्रव मियूर कर किसे फैलता मियूर कर तो याद रखना यह आगे देखते हैं वह इतने को संते यह बने कि ब्लैक फंकस को अन्य नाम से जाना जाता है तो याद रखना मिक्रो माइकोसिस क्या है मिक्रो माइकोसिस उम्मिद आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक से चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले जाहिन दोस्तो